दुनिया में लड़कियों की कमी नहीं है, पर मर्द हमेशा अपने से ज़्यादा उम्र की औरत की ओर क्यों आकर्षित होती है? मेरे स्टूडेंट मुझसे पूछते हैं किसी shadishuda orat को कैसे पटाए, भाभी को कैसे पटाए। थोड़ी सी जानकारी लेने के बाद मुझे पता चला मर्द अपने से ज़्यादा उम्र की औरत की ओर क्यों आकर्षित होता है, वो मैं तुम्हें बताता हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, आप अगर हमारे चैनल में नए हैं तो सिलसिला प्यार का चैनल को सब्सक्राइब करो। नए वीडियोस के अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन को भी दबाना मत भूलना। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज़ है, बड़ी उम्र की औरत बिस्तर तक आने के लिए कभी भी तैयार होती है। हालांकि कम उम्र की लड़कियों को मनाना पड़ता है, समझाना पड़ता है, लाख मिन्नत के बाद भी बहुत बार बात नहीं बनती। औरतों में शारीरिक संबंध की उतनी ज़रूरत नहीं होती जितनी ज़रूरत मर्द को होती है, पर एक दो बार शारीरिक संबंध के बाद औरत को भी इसकी आदत हो जाती है और मर्द की तरह शारीरिक संबंध उसकी भी ज़रूरत बन जाती है। वो इस खेल को और बेहतर तरीके से खेलने की कोशिश करती है, जबकि कम उम्र की लड़की इस चीज़ से डरती है और इसे गलत मानती है। दूसरी चीज़ है, बड़ी उम्र की औरत गहरा संबंध नहीं चाहती। वो तुमसे कभी नहीं कहेगी कि मुझसे शादी करो। सो जो मर्द किसी संबंध में नहीं बनना चाहते वो ऐसे औरत की ओर आकर्षित होती है। जबकि कोई लड़की पहले रिश्ता देखती है, उसके बाद ही सब कुछ करती है। लड़की अपने सारे सपने पति के साथ ही देखती है। लड़कियों को बचपन से ही अकेलेपन से डराया जाता है, इसलिए वो कोई भी काम करने से पहले अपने रिश्तों के बारे में सोचती है। मर्द हमेशा लड़की के माता पिता से मिलने से डरता है, सो उसे मेंटली ताकत मिलता है कि औरत के माता पिता से उसे कभी नहीं मिलना पड़ेगा, इसीलिए वो उसकी ओर आकर्षित होती है। तीसरी चीज़ है पैसा। बड़ी उम्र की औरत अपने पैरों में खड़ी होती है, वो किसी पर भी बोझ नहीं होती। मर्द को उन पर खर्चा नहीं करना पड़ता, उल्टा वो मर्द पर खर्चा करती है। जबकि किसी भी लड़की को पटाने से लेकर उसे गर्लफ्रेंड बनने के बाद भी सारे खर्चे मर्द को ही करना पड़ता है। उसकी डिनर का पैसा, उसके साथ गिफ्ट, उसे घूमने ले जाना, ये सारे खर्चे लड़के को ही करना पड़ते हैं। चौथी चीज़ है, बड़ी उम्र की औरत खुद का ख्याल रखती है। उनके साथ मेले बाबू ने थाना थाया, बाबू सोना वाले चोचले नहीं करने पड़ते। मर्द रोमांटिक नहीं होता, उसको ये सब चोचले समझ में नहीं आता। बड़ी उम्र की औरत खुद का ख्याल खुद रखती है, उसे पता होता है कि कहाँ कैसे कपड़े पहनने हैं, उनकी ओर कोई नहीं देखता। जबकि छोटी उम्र की लड़की घर से बॉम्ब बनकर निकलती है। लड़की को बस इसी बात का डर लगा रहता है कि कोई दूसरा लड़का इसे उड़ा ना ले जाए या कोई उसे घूर तो नहीं रहा। लड़का लड़की की सेफ्टी को लेकर हमेशा परेशान होता है। कम उम्र की लड़कियां घमंडी होती है, एटीट्यूड ज़्यादा होता है।
सही शब्दों में बोला जाए तो कम उम्र की लड़कियां नासमझ होती है। ये खुद को ऊपर रखने के लिए उल्टे सीधे काम करती है, बॉयफ्रेंड को जलाती है, इग्नोर करती है, बॉयफ्रेंड को तड़पाती है, तरसाती है, मिलने बुलाओ तो हजारें नखरे होते हैं। जबकि बड़ी उम्र की औरत इस दौर से गुजर चुकी होती है। वो औरत मर्द की ज़रूरतों को भली भांति जानती है, वो समझदार होती है, वो बड़े प्यार से बात करती है, कभी भी मिलने आ जाती है। बड़ी उम्र के औरतों के पीछे कंपटीशन नहीं होता, इसलिए मर्द उसकी ओर आकर्षित होता है। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। लड़की पटाने के साइकोलॉजिकल लेक्चर चाहते हो तो सब्सक्राइब करो और प्राइवेट वीडियो देखो। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद। आपका समय बहुत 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 ही अच्छा हो। खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए। Bye bye.